दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप flipkart पर जो सुपर कॉइन्स होते हैं उनका यूज करके zee5 का subscription kaise ले सकते हैं 1 मंथ वाला। ओके, तो इसके लिए आपको क्या करना, सबसे पहले आप अपना flipkart ऐप ओपन करिए। flipkart ऐप ओपन करते ही आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। आप नीचे अपने अकाउंट पर क्लिक करिए। यहाँ पर इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऊपर सुपर कॉइन्स दिख रहे होंगे, जितने भी आपके पास होंगे, आप इस पर क्लिक करिए। यहां पर आपको क्लिक करना है यूज कॉइन्स पर। ओके, यूज कॉइन्स पे क्लिक करेंगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस मिल जाएगा। ओके, यहां पे अगर आपको नीचे ही इस टाइप से दिखाता है, जैसे बाय मेंबरशिप रिवॉर्ड्स दिखा रहा है, यहीं पे अगर दिखाता है तो आप उस पर क्लिक कर लीजिएगा, अदरवाइज आप रिवॉर्ड स्टोर पे क्लिक करिएगा। ओके, इस पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिखाएगा। तो आपको एक ऑप्शन यहाँ पे दिखेगा zee5 का 1 month subscription of premium worth 249। Okay, आप इस पे क्लिक करिएगा। इस पे क्लिक करेंगे तो यहां पर देखिए दिखा रहा है क्लेम ऑफर यूजिंग 120 कॉइन्स। तो अगर आपके पास 120 कॉइन है, अवेलेबल है, सुपर कॉइन्स बैलेंस है, तो आप इसको क्लेम कर पाएंगे। तो क्लेम करने के लिए आपको क्या करना है, इस पे क्लेम कर लेना। अगर आपको और डिटेल्स पढ़नी है तो रीड मोर डिटेल्स पे क्लिक करके आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं उसको, है ना। ओके, और उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, क्लेम नाउ यूजिंग 120 कॉइन्स पे क्लिक कर देना, या फिर अगर रीड मोर डिटेल्स पे नहीं क्लिक करते हैं आप तो यहीं पे क्लेम नाउ पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही क्लेम नाउ पे क्लिक करेंगे ये क्लेम हो जाएगा आपका। आपको अब क्या करना है, यहाँ पे tap to copy voucher code दिखा रहा होगा, आप इस पे क्लिक करिएगा। इस पे क्लिक करेंगे तो ये कॉपी हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर होम कर लेना है। ओके, होम करने के बाद आपको प्ले स्टोर में चले जाना है और zee5 app जो है वो डाउनलोड कर लेना है अपने फोन में, ये वाला। ओके, आप देख लीजिए। इसको डाउनलोड करने के बाद आप इसको ओपन करिएगा। ओपन करते ही आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको सबसे पहले तो यहाँ पर अपनी एक आईडी लॉगिन कर लेनी है। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे आप साइड में ये जो आइकन टाइप से दिखा रहा है प्रोफाइल वाला, इस पे क्लिक करिएगा। और इस पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे जहाँ पे गेस्ट लिखा है ना, इसी पे क्लिक कर दीजिएगा। लॉगिन और रजिस्टर दिखा रहा है, तो यहाँ पे आप चाहें तो ईमेल आईडी या फिर डाल करके या फिर मोबाइल नंबर से भी लॉगिन कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली गूगल के थ्रू लॉगिन कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे गूगल पे क्लिक कर लीजिएगा लॉगिन करने के लिए, और उस पर क्लिक करेंगे जैसे ही तो आपके फोन में जो भी आईडीज लॉगिन होंगी, जीमेल आईडी, वो आपको यहाँ पे दिखा देगा। जिस भी आईडी से आपको आगे कंटिन्यू करना हो आप उस पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लॉग इन सक्सेसफुली इस टाइप से दिखा दिया। ओके, लॉग इन हो जाएगी आपकी आईडी। अब आपको क्या करना है, आपको क्लिक करना है बाय प्लान पर। ऊपर ये दिखा रहा होगा, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करते ही आपको इस टाइप का इंटरफेस दिखाएगा। तो आपको क्या करना है, अप्लाई कोड का एक ऑप्शन दिखा रहा होगा, आप इस पर क्लिक करिए। इस पे क्लिक करेंगे तो जो वहां से हमने कॉपी किया था ना कोड, वही वाला आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। इस टाइप से हमने पेस्ट कर दिया और अब आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। ठीक है, जैसे ही आप यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको इस टाइप से पेमेंट सक्सेसफुल दिखा देगा। इन केस मान लेते हैं आपसे यहां पर जो है आपने कर लिया और आपसे गलती से यहां पे बैक हो गया, ठीक है, तो आप कहां से कॉपी करेंगे वो कोड, तो आपको क्या करना है, आपको यहां पे बैक कर लेना है और आपको जाना है यहां पर, ये ऊपर एक बॉक्स टाइप से छोटा सा दिखा रहा होगा ना, आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको माई रिवॉर्ड्स में दिखा देगा, आपने जो लिया होगा उस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे वो कोड दिखा देगा, ठीक है, आपको इसी पे क्लिक कर देना है। Tap to copy voucher code लिखा है ना, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो वो कॉपी हो जाएगा। ओके, तो आपको वही यहाँ पे पेस्ट करना है और बस यहाँ पे पेमेंट सक्सेसफुल दिखा दिया। अब आपको क्या करना है, आपको सिंपली अपना यहाँ पर नाम डाल देना है और उसके बाद स्टार्ट वॉचिंग पे क्लिक करना है। अगर वो सब नहीं फिल करना है तो आप डायरेक्टली स्टार्ट वॉचिंग पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आप जो है मतलब प्रीमियम आपको फ्री में मिल गया। अब हम आपको दिखा देते हैं, जैसे हमने यहाँ पे क्लिक किया और माई सब्सक्रिप्शन पे क्लिक किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रीमियम जो है वो डेट ऑफ परचेज दिखा रहा है आज की, और यहाँ पर जो है एक्सपायरी डेट मतलब एक महीने का है तो 8 जुलाई 2023 दिखा रहा है एक्सपायरी डेट। यहाँ पे आपका प्लान आप इस टाइप से देख सकते हैं। यहाँ पे आपको बेनिफिट्स दिखा रहा होगा, जैसे कि watch ad free movies and web series on two devices, मतलब आप दो डिवाइसेस पे सेम टाइम पे जो है देख सकते हैं। इसी आईडी को आप दो डिवाइस में लॉगिन करके जो है चला सकते हैं, सब्सक्रिप्शन का आनंद बेनिफिट उठा सकते हैं। ओके, अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।